नमस्कार साथियों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। पिछले लेक्चर में हमने मानव शरीर के अंग संरचना एवं कार्य प्रणाली में जंतु ऊतक को बहुत ही अच्छे से पढ़ा एवं समझा था। इस लेक्चर में हम अंतःस्रावी तंत्र में हार्मोन्स को बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे एवं समझेंगे। तो शुरू करते हैं अंतःस्रावी तंत्र से। मानव शरीर में कई अंग होते हैं और अंगों के मिलने से ही अंग तंत्र निर्मित होता है। अंग तंत्र के माध्यम से ही मानव शरीर कई कार्यों को संपादित एवं संचालित कर पाता है। क्या यह संभव है कि एक अंग किसी दूसरे अंग को प्रभावित करता है या एक अंग किसी दूसरे अंग के कार्य में जो है बाधा डालता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि मानव शरीर में तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी दो तंत्र ऐसे होते हैं जो मानव शरीर के अंगों के कार्यों का नियंत्रण, संचालन एवं उनमें समन्वय स्थापित करते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि अंतःस्रावी तंत्र वह तंत्र है जो मानव शरीर के कार्यों का नियंत्रण, राइट, संचालन एवं उनमें समन्वय स्थापित करता है और यह अंतःस्रावी ग्रंथियों से मिलकर बना हुआ होता है। तो यहाँ पर अगर तीन नंबर में परिभाषा पूछी जाए कि अंतःस्रावी तंत्र क्या होता है, तो हम एक बहुत ही अच्छी परिभाषा लिख सकते हैं कि अंतःस्रावी तंत्र वह तंत्र होता है जो मानव शरीर के अंगों के कार्यों का नियंत्रण, संचालन एवं उनमें समन्वय स्थापित करता है। साथ ही साथ यह अंतःस्रावी ग्रंथियों से मिलकर बना हुआ होता है। यहाँ पर एक प्रश्न और पूछा जा सकता है कि अंतःस्रावी विज्ञान किसे कहते हैं? तो देखिए, विज्ञान की वह शाखा जिसमें अंतःस्रावी ग्रंथियों एवं उनसे स्रावित होने वाले तरल पदार्थों के अध्ययन को ही क्या कहा जाता है? अंतःस्रावी विज्ञान कहा जाता है। और अंतःस्रावी विज्ञान के जो जनक हैं वो थॉमस एडिसन को माना जाता है, राइट। अब हम यहाँ पर सबसे पहले ग्रंथियों को समझते हैं या ग्लैंड्स को समझते हैं। देखिए, मानव शरीर अरबों खरबों जो है किससे मिलकर बना हुआ है? कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। तो मानव शरीर का निर्माण जो है कोशिकाओं से हुआ है और उत्पत्ति एवं कार्यों में समान कोशिकाओं के समूह को ही क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं, राइट। और ऊतकों से ही क्या बने हैं? अंग बने हैं, राइट। अब यहाँ पर जो मानव शरीर में अंग होते हैं, उनमें कुछ विशेष अंग होते हैं जो कि स्त्रावी किससे मिलकर बने हैं, कोशिकाओं से मिलकर बने हैं। अर्थात उन अंगों से तरल पदार्थों का क्या होता है, स्त्रावण होता है, और उन्हीं अंगों को क्या कहा जाता है, ग्रंथियां कहा जाता है। इसका तात्पर्य ये हुआ कि ग्रंथियां ऐसे अंग हैं जो कि तरल पदार्थों का क्या करते हैं, स्त्रावण करते हैं। तो इस तरीके से ग्रंथियों की परिभाषा ये है कि ग्रंथियां मानव शरीर के ऐसे अंग हैं जो स्त्रावी कोशिकाओं से बने हुए होते हैं तथा जो तरल पदार्थों का स्त्राव करते हैं उसे उन्हें ही क्या कहा जाता है, ग्रंथियां कहा जाता है। तो ग्रंथियां मानव शरीर के ऐसे अंग हैं जो स्त्रावी कोशिकाओं से बने हुए होते हैं तथा तरल पदार्थों का स्त्रावण या स्त्राव करते हैं। जो जितने भी कशेरुकी जंतु होते हैं, राइट, कशेरुकी जंतुओं में जो है कुछ या अधिकांश में ये जो है तीन प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती हैं, जिसमें से पहला क्या हो जाएगा, बहिर्स्रावी ग्रंथि हो जाएगा जिसको एक्सोक्राइन ग्लैंड्स बोलते हैं। फिर अंतःस्रावी ग्रंथि एंडोक्राइन ग्लैंड्स हो जाएगा, और मिश्रित ग्रंथियां क्या हो जाएंगी, मिक्स्ड ग्लैंड्स हो जाएंगे। क्लियर। तो पहली हो जाएगी बहिर्स्रावी ग्रंथि या एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। देखिए बहिर्स्रावी ग्रंथि क्या होती है। देखिए बहिर्स्रावी ग्रंथि वह ग्रंथि होती है जिससे स्रावित स्राव या जिससे निकलने वाला तरल पदार्थ के लिए जो है वाहिनियां या नलिकाएं होती हैं, और इसके माध्यम से ही जो है स्रावित पदार्थ या तरल पदार्थ जो है इन्हीं नलिकाओं के माध्यम से या वाहिनियों के माध्यम से शरीर के अंगों तक पहुंचता है, राइट। अर्थात इसमें स्रावित पदार्थ को अंगों तक पहुंचाने के लिए नलिकाएं या वाहिकाएं पाई जाती हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि बहिर्स्रावी ग्रंथियां वे ग्रंथियां होती हैं जिसमें स्रावित स्राव को विभिन्न अंगों तक पहुंचाने के लिए वाहिकाएं या नलिकाएं नलिकाएं होती हैं, राइट। उन ग्रंथियों को ही क्या कहा जाता है, बहिर्स्रावी ग्रंथि कहा जाता है। इन ग्रंथियों की महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि ये नलिका युक्त तो होती हैं, राइट। और चूंकि ये नलिका युक्त होती हैं या इनमें डक्ट्स पाए जाते हैं, इसीलिए इनकी विशेषता ये भी है कि इन ग्रंथियों से निकलने वाला तरल पदार्थ या स्रावित जो स्राव है वो किसी विशेष अंग तक ही पहुंचता है, राइट। क्योंकि अगर हम देखें तो अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाला स्राव, जिसको क्या कहते हैं, हार्मोन कहते हैं, वो रक्त के माध्यम से उन अंगों तक पहुंचता है, राइट। परंतु बहिर्स्रावी ग्रंथियों से निकलने वाला जो स्राव है, जिसको क्या कहा जाता है, एंजाइम कहा जाता है। एंजाइम का स्रावण बहिर्स्रावी ग्रंथियों से होता है और इन चूंकि ये नलिकाओं के माध्यम से अंगों तक पहुंचता है, इसीलिए जिस अंग के लिए एंजाइम का स्त्रावण होता है वहीं तक जो है एंजाइम का क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, राइट। तो इसीलिए हम यहाँ पर जो है कह सकते हैं कि शरीर की ऐसी ग्रंथियां जिनके द्वारा स्त्रावित स्त्राव, राइट, या निकलने वाला तरल पदार्थ नलिकाओं के माध्यम से या वाहिकाओं के माध्यम से जो है अंगों तक पहुंचता है, उन्हें ही बहिर्स्रावी ग्रंथियां कहते हैं। इनकी विशेषता यह है कि ये नलिका युक्त ग्रंथियां होती हैं और चूंकि नलिका युक्त ग्रंथियां होती हैं इसलिए इनसे निकलने वाला जो स्त्राव है जिसे क्या कहा जाता है, एंजाइम, यह किसी विशेष अंग तक ही पहुंचता है, राइट। उदाहरण के लिए हो जाएगा लार ग्रंथि, स्वेद ग्रंथि और तेल ग्रंथि। तो लार ग्रंथि, स्वेद ग्रंथि और तेल ग्रंथि जो है वो बहिर्स्रावी ग्रंथियों के उदाहरण हैं। दूसरा हो जाएगा यहाँ पर अंतःस्रावी ग्रंथियां। अंतःस्रावी ग्रंथियां वे ग्रंथियां होती हैं जो नलिका विहीन होती हैं, अर्थात जिनमें डक्ट्स नहीं पाए जाते। तो चूंकि इनमें डक्ट्स नहीं पाए जाते हैं तो इनसे निकलने वाला जो स्त्राव है या इनसे निकलने वाला जो तरल पदार्थ है वो रक्त में घुलकर सभी अंगों तक पहुंच पाता है, अर्थात ये सीधे रक्त में मिलता है और रक्त के माध्यम से वहां तक पहुंचता है। और इनसे निकलने वाला जो तरल पदार्थ होता है उसे क्या कहा जाता है, हार्मोन कहा जाता है। अर्थात हार्मोन अंतःग्रावी अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलकर जो है रक्त के माध्यम से उन अंगों तक पहुंच पाता है, राइट। तो ये जो ग्रंथियां हो जाएंगी ये कौन सी हो जाएंगी, अंतःस्रावी ग्रंथियां हो जाएंगी। तो इनकी सीधी सी परिभाषा हो जाएगी कि अंतःस्रावी ग्रंथियां वे ग्रंथियां होती हैं जो नलिका विहीन होती हैं, अर्थात जिनमें नलिकाएं नहीं पाई जाती हैं, जो डक्टलेस होती हैं, और इनसे निकलने वाला जो स्त्राव है जिसे हार्मोन कहा जाता है ये सीधा रक्त में मिलता है और रक्त के माध्यम से अंगों तक क्या होता है, पहुंचता है, राइट। उदाहरण के लिए क्या हो जाएगा, पीयूष ग्रंथि हो जाएगा, थायराइड ग्रंथि हो जाएगा, अधिवृक्क ग्रंथि हो जाएगा, पैराथायराइड ग्रंथि हो जाएगा, थाइमस ग्रंथि इत्यादि। अब तीसरी हो जाएगी यहाँ पर मिश्रित ग्रंथि, या क्या हो जाएगी, मिक्स्ड ग्लैंड हो जाएगी। तो मिश्रित ग्रंथि किसे कहते हैं, देखिए मिश्रित ग्रंथियां वे ग्रंथियां होती हैं जो कि वाहिका युक्त या नलिका युक्त होती हैं, अर्थात इन ग्रंथियों में नलिकाएं पाई जाती हैं और जिन ग्रंथियों में नलिकाएं पाई जाती हैं उनको क्या कहा जाता है, बहिर्स्रावी ग्रंथि कहा जाता है। साथ ही साथ इन ग्रंथियों के एक भाग से जो स्त्राव है वो सीधा रक्त में मिलकर अंगों तक पहुंचता है, अर्थात इनका एक भाग जो है वो अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में भी कार्य करता है। इसीलिए चूंकि इनका एक भाग अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह तथा दूसरा भाग बहिर्स्रावी ग्रंथि की तरह कार्य करता है, इसीलिए इन ग्रंथियों को क्या कहा जाता है, मिश्रित ग्रंथियां कहा जाता है, राइट। और साथ ही साथ ये नलिका युक्त ग्रंथियां होती हैं, जैसे उदाहरण के लिए क्या हो जाएगा, अग्नाशय हो जाएगा, राइट। तो अग्नाशय का एक भाग बहिर्स्रावी ग्रंथि के रूप में कार्य करता है, तो वहीं एक जो भाग है वो अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में कार्य करता है। अब हम हार्मोन को बहुत ही अच्छे से समझते हैं और चूंकि हार्मोन हमारे सिलेबस में स्पष्ट रूप से उल्लेखित है, इसीलिए सबसे पहले हम यहाँ पर हार्मोन किसे कहते हैं, फिर हार्मोन की गुण एवं हार्मोन की विशेषताओं को समझते हुए अलग-अलग अंतःस्रावी ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन के कार्यों को एवं कार्यप्रणाली को समझेंगे, राइट। तो समझते हैं हार्मोन किसे कहते हैं। देखिए, हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलता है जो रक्त के माध्यम से अंगों तक पहुंचता है एवं उनकी कार्य प्रणाली को क्या करता है, प्रभावित करता है, राइट। साथ ही साथ अगर हम विशिष्ट रूप से अगर इसके परिभाषित करें तो हम सीधा कह सकते हैं कि हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाला या स्रावित होने वाला विशिष्ट कार्बनिक यौगिक होता है, राइट। तो हार्मोन विशिष्ट कार्बनिक यौगिक होते हैं जो रक्त के माध्यम से, चूंकि ये अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलते हैं तो उनमें नलिकाएं नहीं होती हैं, इसीलिए ये सीधे रक्त के साथ शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचते हैं और विभिन्न भागों में पहुंचकर विशेष अंगों एवं ऊतकों के कार्यों को कार्यों का नियंत्रण करते हैं एवं उनके मध्य जो है वो समन्वय स्थापित करते हैं। तो सीधा कह सकते हैं कि हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा अल्प मात्रा में स्रावित होने वाला विशिष्ट कार्बनिक यौगिक होते हैं जो रक्त के माध्यम से शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचते हैं तथा शरीर के विशिष्ट अंगों एवं ऊतकों के कार्यों को नियंत्रित करते हैं तथा उनमें समन्वय स्थापित करते हैं। उन विशिष्ट कार्बनिक यौगिक को ही क्या कहते हैं, हार्मोन कहते हैं। यहाँ पर हार्मोन की एक और दूसरी परिभाषा जो है हम दे सकते हैं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जंतुओं में या मानव शरीर में शारीरिक क्रियाओं के नियंत्रण एवं समन्वय के लिए तंत्रिका तंत्र होता है और तंत्रिका तंत्र के अलावा कुछ विशिष्ट रासायनिक यौगिक भी होते हैं और उन विशिष्ट रासायनिक यौगिकों को ही क्या कहा जाता है, हार्मोन कहा जाता है, राइट। तो कह सकते हैं कि मानव शरीर में या जंतुओं में विभिन्न शारीरिक क्रियाओं के नियंत्रण एवं समन्वय के लिए तंत्रिका तंत्र के अलावा अलावा कुछ विशिष्ट रासायनिक यौगिक होते हैं और उन्हीं विशिष्ट रासायनिक यौगिकों को क्या कहा जाता है? हार्मोन कहा जाता है। हार्मोन ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है टू स्टिमुलेट और क्या हो जाएगा? एक्साइट हो जाएगा। अर्थात हार्मोन का शब्द होता है उत्तेजित करने वाला पदार्थ, राइट। जो हार्मोन शब्द है, हार्मोन शब्द का सबसे पहले प्रयोग वेलिस्ट एवं स्टर्लिंग ने सन 1904 में किया था। और हार्मोन का जो स्त्रावण है वो अंतःस्रावी ग्रंथियों से होता है, राइट। ये बात याद रखें कि बहिर्स्रावी ग्रंथियों से निकलने वाला जो स्त्राव है उसे ही एंजाइम कहते हैं और अंतः ग्रंथ अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाले स्त्राव को ही क्या कहते हैं? हार्मोन कहते हैं। जो अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं ये हमें पता है नलिका विहीन होती हैं, इसलिए हार्मोन सीधा रक्त के माध्यम से शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचता है और विशिष्ट अंगों एवं ऊतकों के कार्यों का नियंत्रण एवं समन्वय करता है। अर्थात रुधिर द्वारा ही इसका परिवहन संपूर्ण शरीर में होता है। और अगर हार्मोन का स्त्रावण अधिक मात्रा में होता है या कम मात्रा में होता है, अर्थात हार्मोन की असामान्यता के कारण होने वाला जो रोग होता है उसे ही प्रकार्यात्मक रोग कहा जाता है, राइट। अब हम यहाँ पर जो है हार्मोन के गुण समझेंगे। तो ये भी तीन नंबर में पूछा जा सकता है कि हार्मोन के गुणों को लिखिए, राइट। तो पहला हो जाएगा कि हार्मोन अल्प मात्रा में अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होते हैं, साथ ही साथ अल्प मात्रा में जो है क्रियाशील ही होते हैं। तो यह अल्प मात्रा में बनते हैं, अल्प मात्रा में इनका स्रावण होता है और ये उसी मात्रा में क्रियाशील होते हैं, राइट। रासायनिक संरचना की दृष्टि से ये प्रोटीन के बने हुए होते हैं, साथ ही साथ यह जल एवं रुधिर के प्लाज्मा में विलय होते हैं और इसी प्लाज्मा में जो है वो घुलकर ये शरीर के विभिन्न भागों तक जो है हार्मोन्स को ये विभिन्न भागों तक पहुंचते हैं, राइट। कार्य समाप्त होने पर जो हार्मोन्स होते हैं वो क्या होते हैं? विघटित हो जाते हैं। इसीलिए विशेष स्थिति या विशेष दशा में कुछ हार्मोन स्रावित होते हैं जो कि हमारे शरीर की कार्य प्रणाली को या अंगों को विशेष कार्यों को संपादित करने के लिए प्रेरित करते हैं। और जब कार्य समाप्त हो जाता है तो ये हार्मोन क्या होते हैं? विघटित हो जाते हैं, राइट।
अब हम यहाँ पर समझते हैं हार्मोन के कार्य। तो ये भी पाँच नंबर में पूछा जा सकता है कि हार्मोन के कार्य क्या होते हैं। तो हार्मोन के कार्यों को लिखने के लिए सबसे पहले हम हार्मोन को परिभाषित करेंगे और परिभाषा देकर हम हार्मोन के कार्यों को एक एक करके जो है वो समझा सकते हैं। सबसे पहला क्या हो जाएगा, संरचनात्मक क्रियाएं हो जाएंगी। देखिए, हमारे शरीर की अंतःस्रावी ग्रंथियों से अनेक हार्मोन का स्रावण होता है और ये अनेक हार्मोन हमारे शरीर में ऊतक विभेदन, परिवर्तन एवं वृद्धि का क्या करते हैं, नियंत्रण करते हैं। अर्थात इन्हीं हार्मोनों से हमारे शरीर की शारीरिक वृद्धि हो जाएगी, सभी अंगों का सभी अंगों में जो हो जाएगी या ऊतक में परिवर्तन हो जाएगा या ऊतक में विभेदन हो जाएगा। इस तरीके से ये जो कार्य हैं ये हार्मोन के द्वारा किए जाते हैं। दूसरा क्या हो जाएगा, तंत्रिका तंत्र का विकास हो जाएगा। हमारे शरीर के सभी अंगों के कार्यों के नियंत्रण एवं संचालन के लिए तंत्रिका तंत्र होता है, राइट। साथ ही जो है हमारे शरीर में यहाँ पर कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जिनके द्वारा तंत्रिका तंत्र का विकास होता है। अर्थात हार्मोन की अल्पता से अगर हम देखें तो क्या होता है, कई प्रकार के मानसिक विकार उत्पन्न हो जाते हैं, राइट। यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पर भी जो है कॉलम आएगा। तो तंत्रिका तंत्र का विकास और क्या हो जाएगा, निगमन हो जाएगा। तो कुछ हार्मोन के द्वारा जो है तंत्रिका तंत्र का विकास होता है और यदि उन हार्मोन का स्रावण कम होगा तो उससे कई प्रकार के मानसिक विकार भी उत्पन्न हो जाते हैं। फिर क्या हो जाएगा, समन्वय, संचालन और क्या हो जाएगा, नियंत्रण हो जाएगा। तो तंत्रिका तंत्र के अलावा हार्मोन भी हमारे शरीर के कार्यों के जो है कार्यों पर क्या करते हैं, समन्वय स्थापित करते हैं, राइट, संचालन करते हैं। साथ ही साथ ये कुछ अन्य ग्रंथियों के जो है हार्मोन पर भी नियंत्रण करते हैं और इस तरीके से ये विभिन्न कार्यों में नियंत्रण एवं समन्वय स्थापित करते हैं। साथ ही साथ चौथा कार्य क्या हो जाएगा, उपापचयी क्रिया हो जाएंगे। तो कुछ हार्मोन जैसे क्या हो जाएगा, थायराइड, इंसुलिन शरीर की उपापचयी क्रियाओं का भी क्या करते हैं, नियंत्रण करते हैं। अर्थात अगर थायराक्स थायराइड जो ग्रंथि है उससे निकलने वाला थायरॉक्सिन हार्मोन या इंसुलिन हार्मोन का स्रावण ना हो तो उससे उपापचयी क्रियाएं प्रभावित होती हैं, राइट। तो ये हार्मोन के कार्य हो जाएंगे, संरचनात्मक क्रियाएं हो जाएंगी, तंत्रिका तंत्र का विकास एवं नियमन हो जाएगा, राइट, समन्वय हो जाएगा और उपापचयी क्रियाएं, ये सभी हार्मोन्स के क्या हो जाएंगे, कार्य हो जाएंगे। क्लियर। अब हम यहाँ पर जो है अंतःस्रावी ग्रंथियां एवं उनसे स्रावित होने वाले जो है हार्मोन को पढ़ेंगे, राइट। तो हम यहाँ पर जितनी भी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, तो अंतःस्रावी ग्रंथियां, उनसे निकलने वाले जो हार्मोन हैं, हम उनको बहुत ही अच्छे से पढ़ते चलेंगे। और हमारा फॉर्मेट कुछ इस तरीके से रहेगा। हम सबसे पहले किसी एक अंतःस्रावी ग्रंथि को पढ़ेंगे। जैसे अगर हम देख लें तो सबसे शुरू में हम जो है पीयूष ग्रंथि को पढ़ेंगे, राइट। और फिर पीयूष ग्रंथि को पढ़ने के बाद में इससे जितने भी हार्मोन का क्या होता है, स्रावण होता है, उन हार्मोन को पढ़ेंगे, राइट। उन हार्मोन की अधिकता से या उनके कम स्रावण से क्या प्रभाव होता है ये समझेंगे, राइट। फिर हम दूसरी ग्रंथि पढ़ेंगे, जैसे पीनियल ग्रंथि हो जाएगी, तो फिर पीनियल ग्रंथि को पढ़ेंगे और समझेंगे कि पीनियल ग्रंथि से कौन-कौन से हार्मोन का स्रावण होता है, राइट। फिर जैसे कौन सी हो जाएगी, अवटु ग्रंथि या थायराइड ग्रंथि को पढ़ेंगे। फिर कौन सी, पैराथायराइड ग्रंथि हो जाएगी। फिर उसके बाद में कौन सी, थाइमस ग्रंथि हो जाएगी, राइट। फिर एड्रीनल ग्रंथि हो जाएगी। और कुछ क्या पढ़ेंगे हम यहाँ पर, जनन ग्रंथियों को भी पढ़ेंगे और उनसे निकलने वाला जो जनन हार्मोन है या लैंगिक हार्मोन है उनके बारे में भी हम पढ़ते चलेंगे, राइट। चलिए, तो सबसे पहला हो जाएगा पीयूष ग्रंथि। देखिए, पीयूष ग्रंथि पर अगर कभी भी किसी भी ग्रंथि को लेकर प्रश्न पूछा जाता है तो नॉर्मली हमें उस ग्रंथि के बारे में यही लिखना है कि वो ग्रंथि हमारे मानव शरीर में कहाँ पर अवस्थित होती है, उससे कौन से हार्मोन का स्रावण होता है और उसकी विशेषता क्या होती है। तो अगर हम देखें पीयूष ग्रंथि के बारे में, तो पीयूष ग्रंथि हमारे कपाल में या मस्तिष्क में अवस्थित होती है। पीयूष ग्रंथि कपाल की जो स्फेनॉइड हड्डी है उसमें सेला टर्सिका जो है नामक अस्थि गुहा या गड्ढे में ये क्या होती है, अवस्थित होती है, राइट। तो पीयूष ग्रंथि मानव शरीर के कपाल की स्टे स्फेनॉइड हड्डी में जो सेला टर्सिका, सेला टर्सिका नामक गड्ढा होता है या अस्थि गुहा होती है, उसमें ही पीयूष ग्रंथि होती है। पीयूष ग्रंथि का आकार मटर के समान होता है, साथ ही साथ इसका वजन कुल कितना होता है, 0.6 ग्राम होता है और ये मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। तो पीयूष ग्रंथि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है जिसका वजन 0.6 ग्राम होता है और पीयूष ग्रंथि को ही मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। इसका कारण ये है कि पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन अन्य ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन को प्रेरित करते हैं, अर्थात यह अन्य ग्रंथियों, अन्य स्रावी जो ग्रंथियां हैं उनको नियंत्रित करती है। यही कारण है कि पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। साथ ही साथ जो पीयूष ग्रंथि है ये व्यक्ति के स्वभाव, स्वस्थ वृद्धि एवं लैंगिक विकास को भी क्या करती है, प्रेरित करती है, राइट। तो चूंकि पीयूष ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन अन्य ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन को प्रेरित करता है, अर्थात पीयूष ग्रंथि अन्य अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को नियंत्रित करती है, राइट। इसीलिए इसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं। और यह हमारे शरीर के, राइट, व्यक्ति के स्वभाव या व्यक्ति के स्वास्थ्य, व्यक्ति की शारीरिक वृद्धि एवं लैंगिक विकास को प्रेरित भी करती है। अब पीयूष ग्रंथि के जो है दो भाग होते हैं, राइट। पीयूष ग्रंथि का एक भाग हो जाएगा अग्रपाली, जिसको क्या कहा जाता है, एड्रीनोहाइपोफाइसिस हो जाएगा, और दूसरा भाग क्या कहलाता है, पश्चपाली। तो अग्रपाली और दूसरा हो जाएगा पश्चपाली, जिसको क्या कहा जाता है, न्यूरोहाइपोफाइसिस, राइट। और इन दोनों भागों से कई हार्मोनों का स्रावण होता है। क्लियर? तो अब हम यहाँ पर समझते हैं कि पीयूष ग्रंथि के अग्रपाली, राइट, एड्रीनोहाइपोफाइसिस भाग से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं, जिसमें से सबसे पहला हो जाएगा वृद्धि हार्मोन। वृद्धि हार्मोन को ही सोमेटोट्रोपिक हार्मोन भी कहा जाता है। तो वृद्धि हार्मोन या फिर ग्रोथ हार्मोन, या इसको ही क्या कहा जाता है, सोमेटोट्रोपिक हार्मोन कहा जाता है, राइट। पीयूष ग्रंथि से निकलने वाला जो सोमेटोट्रोपिक हार्मोन होता है, यह शरीर की वृद्धि और विशेष रूप से हड्डियों की वृद्धि के लिए जाना जाता है, राइट। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, वृद्धि हार्मोन कहते हैं। तो सोमेटोट्रोपिक जो हार्मोन है वो शरीर की वृद्धि और विशेष रूप से हड्डियों की वृद्धि के लिए जाना जाता है और ये हड्डियों की वृद्धियों का नियंत्रण करता है, इसीलिए इसको वृद्धि हार्मोन या ग्रोथ हार्मोन भी कहा जाता है, राइट। अगर इस हार्मोन का स्रावण, राइट, नियत अनुपात में होता है तो उससे शरीर की वृद्धि जो है वो नियत होगी, परंतु यदि इसकी अनुपात में या इसके स्रावण में कमी या अधिकता होती है तो उससे शरीर की वृद्धि भी प्रभावित होती है। यदि सोमेटोट्रोपिक हार्मोन या वृद्धि हार्मोन अधिक मात्रा में स्रावित होता है तो इसकी अधिकता से भीमकायता, छोटे बच्चों का जो शरीर है वो बहुत बड़ा हो जाता है। कई बार देखा होगा कि पाँच जो पंद्रह से बीस साल के बच्चे इतने बड़े दिखते हैं कि हमको लगता है कि ये तो पच्चीस या तीस साल के, राइट। तो सोमेटोट्रोपिक हार्मोन की अधिकता से भीमकायिकता, राइट, गिगेंटिज्म अथवा एक्रोमेगली जो है ये विकार उत्पन्न हो जाते हैं। और इन दोनों विकारों में, भीमकायता में और एक्रोमेगली में, व्यक्ति की जो लंबाई है वो सामान्य से बहुत अधिक क्या होती है, बढ़ जाती है। साथ ही साथ हड्डियां भारी एवं मोटी हो जाती हैं। क्लियरली, राइट। और इसके साथ ही ये तो हो गई अधिकता से, राइट। अगर बाल्य अवस्था में जो सोमेटोट्रोपिक हार्मोन है उसका स्रावण कम होता है तो इसकी कमी से या जो वृद्धि हार्मोन है उसके कम स्राव से शरीर की वृद्धि जो है अवरुद्ध हो जाती है, रुक जाती है और इससे बच्चों में बौनापन हो जाता है। तो सीधी सी बात है कि जो सोमेटोट्रोपिक हार्मोन है वह हड्डियों की, शरीर की वृद्धि, विशेष रूप से हड्डियों की वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है, राइट, इसीलिए इसको वृद्धि हार्मोन कहते हैं। अगर ये अधिकता होगी, अगर इसका स्रावण अधिक होगा तो अधिकता से भीमकायिकता एवं एक्रोमेगली नामक जो है विकार उत्पन्न होंगे, और अगर इसकी कमी होगी तो इससे बच्चों बच्चों में क्या होता है, ड्वार्फिज्म हो जाता है। फिर पीयूष ग्रंथि से निकलने वाला दूसरा हार्मोन हो जाएगा थायराइड प्रेरक हार्मोन, राइट। अब हमने देखा था कि थायराइड जो है पीयूष ग्रंथि, ये जिसको अंग्रेजी में पिट्यूटरी ग्लैंड बोला जाता है, इससे निकलने वाले हार्मोन कई अन्य ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन को क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। तो यहाँ पर कुछ जो हार्मोन है वो अन्य ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन को प्रेरित करते हैं। जैसे यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, जो है थायराइड प्रेरक हार्मोन, थायराइड प्रेरक हार्मोन या जिसको थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन भी कहा जाता है। जो थायराइड प्रेरक हार्मोन होता है यह थायराइड ग्रंथि के कार्यों को एवं उससे निकलने वाले हार्मोन को क्या करता है, प्रेरित करता है, राइट। तो जो थायराइड प्रेरक हार्मोन है ये सीधी सी बात है थायराइड ग्रंथि के कार्यों को एवं उससे निकलने वाले हार्मोन को प्रभावित करता है, राइट। अगला जो हार्मोन हो जाएगा वो हो जाएगा एडिनोकार्टिकोट्रोपिक, क्या हो जाएगा, हार्ड हार्मोन हो जाएगा, राइट। एड्रीनो कार्टिको क्या हो जाएगा, ट्रोपिक हार्मोन हो जाएगा। क्लियरली इसमें यहाँ पर और यहाँ पर और यहाँ पर सुधारना, तो एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिक क्या हो जाएगा, हार्मोन हो जाएगा। देखिए ये जो एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिक हार्मोन है यह अधिवृक्क ग्रंथि या एड्रिनल ग्रंथ को प्रभावित करता है, साथ ही साथ उससे निकलने वाले हार्मोन को भी प्रेरित करता है। तो एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिक हार्मोन अधिवृक्क ग्रंथि या एड्रिनल ग्रंथि की कार्यों को प्रभावित करता है एवं उससे निकलने वाले हार्मोन को भी प्रभावित करता है। फिर चौथा हो जाएगा मेलेनोसाइट प्रेरक हार्मोन, राइट। मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग क्या हो जाएगा, हार्मोन हो जाएगा। देखिए पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले इस मेलेनोसाइट प्रेरक हार्मोन के कारण ही मनुष्य की त्वचा पर चकत्ते या क्या आते हैं, तिल पड़ते हैं। अर्थात यह हार्मोन त्वचा पर चकत्ते एवं तिल पड़ने को क्या करता है, प्रेरित करता है। जो निम्न स्तर के जंतु होते हैं या पक्षी होते हैं उनमें यह हार्मोन जो है मेलेनिन मेलेनिन वर्णक के जो है कणों को क्या करता है, फैलाता है, जिससे त्वचा का रंग क्या होता है, प्रभावित होता है और फलस्वरूप त्वचा का रंग क्या हो जाता है, रंगीन हो जाता है। तो निम्न जंतुओं में एवं पक्षियों में यही मेलेनोसाइट प्रेरक हार्मोन जो है मेलेनिन जो वर्णक है उसको क्या कर देता है, फैला देता है, जिससे त्वचा के रंग प्रभावित होते हैं और त्वचा क्या होती है, रंगीन हो जाती है। तो इस तरीके से जो मेलेनोसाइट प्रेरक हार्मोन है ये त्वचा पर चकत्ते एवं क्या हो जाएगा, तिल पड़ने के लिए उत्तरदायी होता है एवं त्वचा के रंग के लिए क्या होता है, उत्तरदायी होता है। अगला हो जाएगा gonadotropic hormone, right, gonadotropic hormone हो जाएगा। तो देखिए जो गोनेडोट्रोपिक हार्मोन है जो कि पीयूष ग्रंथि से निकलता है, यह है मानव शरीर की जनन ग्रंथियों की क्रियाशीलता को क्या करता है, प्रभावित करता है। अर्थात इस ग्रंथि अर्थात पीयूष ग्रंथि से निकलने वाला जो गोनेडोट्रोपिक हार्मोन है ये जनन ग्रंथियों से स्रावित जनन हार्मोन या लैंगिक हार्मोन को क्या करता है, प्रभावित करता है। तो जो गोनाडोट्रोपिक हार्मोन है यह भी कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। सबसे पहला हो जाएगा यहाँ पर पुटिका प्रेरक हार्मोन। तो पुटिका प्रेरक हार्मोन यह क्या हो जाएगा, फोलिसाइल स्टिमुलेटिंग हार्मोन हो जाएगा। यहाँ पर प्रत्येक हार्मोन को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि हमारे सिलेबस में जो है क्या है, हार्मोन मेंशन है, इसलिए हो सकता है कि पांच नंबर में यही पूछ लिया जाए कि पुटिका प्रेरक हार्मोन, राइट, पुटिका प्रेरक हार्मोन को समझाइए। और अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है तो हम जो है फिर हमें क्लियरली पता होना चाहिए कि भाई जो पुटिका प्रेरक हार्मोन है ये किस ग्रंथि से स्रावित होता है, इसका कार्य क्या है, इसकी कमी से या कम स्रावण से क्या विकार उत्पन्न होगा, इसकी अधिकता से कौन सा विकार उत्पन्न होगा, ये चारों की चारों चीज़ें बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए, राइट। तो जो गोनाडोट्रोपिक हार्मोन है ये पीयूष ग्रंथि के अग्रभाग से या अग्रपाली से स्रावित होता है और ये जनन ग्रंथियों की क्रियाशीलता को प्रभावित करता है। और इसका पहला प्रकार हो जाएगा पुटिका प्रेरक हार्मोन, जिसको अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, फोलेसाइल स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहा जाता है। जो पुटिका प्रेरक हार्मोन होता है ये पुरुषों एवं महिलाओं में अलग-अलग तरीके से जो है भूमिका निभाता है। पुरुषों में पुटिका प्रेरक हार्मोन शुक्र जनन या स्पर्मेटोजेनेसिस को क्या करता है, उद्दीपित करता है। अर्थात पुटिका प्रेरक हार्मोन जो शुक्राणु के निर्माण है उनको उद्दीपित करता है। तो पुरुषों में यह शुक्र जनन को उद्दीपित करता है, तो वहीं स्त्रियों में या फीमेल में अंडाशय से अंडोत्सर्ग को क्या करता है, जो है प्रेरित करता है। और इसके कारण ही अंडाशय में फॉलिकल की क्या होती है, वृद्धि में सहायता होती है। फिर गोनाडोट्रॉपिक हार्मोन का दूसरा प्रकार कौन सा हो जाएगा, ल्यूटिनाइजिंग क्या हो जाएगा, हार्मोन हो जाएगा, राइट। ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन है पुरुषों में यह टेस्टोस्टेरोन को, और आगे जाकर हम पढ़ेंगे कि जो टेस्टोस्टेरोन है ये पुरुषों का क्या माना जाता है, नर हार्मोन माना जाता है। तो ये नर हार्मोन होता है और एस्ट्रोजन जो है वो मादा हार्मोन होता है। तो ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन है ये नर हार्मोन टेस्टोस्टेरोन के स्राव को प्रेरित करता है, तो वहीं महिलाओं में यह मादा हार्मोन या एस्ट्रोजन हार्मोन के स्राव को प्रेरित करता है। जो टेस्टोस्टेरोन है वो पुरुषों में लैंगिक विकास के लिए उत्तरदायी होता है और जो एस्ट्रोजन है वो महिलाओं के लैंगिक विकास के लिए उत्तरदायी होता है। क्लियर। अब यहाँ पर हो जाएगा, अगला हो जाएगा दुग्धजनक हार्मोन, या जिसको क्या कहा जाता है, लैक्टोजेनिक हार्मोन कहा जाता है या एलटीएच कहा जाता है। देखिए दुग्धजनक हार्मोन पीयूष ग्रंथि के अग्रपाली से स्रावित होने वाला हार्मोन है, इसे दुग्धजनक हार्मोन कहते हैं। अर्थात यह क्या करता है, यह कार्य है कि शिशु के लिए माता के स्तनों में दुग्ध उत्पन्न करना है, राइट। तो जैसे ही जो शिशु होता है तो शिशु को जो है शुरुआती दौर में जो है माता का दुग्ध ही जो है फीड किया जाता है। तो जो लैक्टोजेनिक हार्मोन है, यही लैक्टोजेनिक हार्मोन मादाओं में दुग्ध स्रावण को प्रेरित करता है। अर्थात लैक्टोजेनिक हार्मोन के कारण ही मादाओं में अपने शिशुओं के लिए स्तनों में जो है दुग्ध का क्या होता है, उत्पन्न होता है या उसको प्रेरित करता है। इसको ही क्या कहा जाता है, प्रोलैक्टिन या मेमोट्रॉपिक जो है हार्मोन भी कहा जाता है, राइट। तो अग्रपाली से ये छह जो है हार्मोन क्या होते हैं, स्रावित होते हैं। अब पीयूष ग्रंथि की जो पश्च पाली है, राइट, या जिसको क्या कहा जाता है, न्यूरोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। तो न्यूरोहाइपोफाइसिस पार्ट या पश्च पाली भाग से जो हार्मोन निकलता है उसमें सातवां नंबर का कौन सा हो जाएगा, वैसोप्रेसिन हो जाएगा या anti diuretic hormone, right, vasopressin हो जाएगा या एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन हो जाएगा।
ये जो वैसोप्रेसिन हार्मोन है ये वृक्क की जो मूत्र वाहिनियां होती हैं उनको या उनको जल पुनरावरोपण के करने के लिए क्या करता है, प्रेरित करता है। इसीलिए इसको मूत्ररोधी हार्मोन भी कहा जाता है, राइट। तो चूंकि ये हार्मोन वृक्क की जो मूत्र वाहिनियां होती हैं उनको जल पुनरावशोषण के लिए, राइट। तो यहाँ अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर क्या लिखा, पुनरावशोषण, इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है, मूत्ररोधी हार्मोन भी कहा जाता है। इसके अलावा जो you anti डायूरेटिक हार्मोन है ये रुधिर वाहिकाओं के सिकोड़कर रुधिर दाब को भी क्या करता है, बढ़ाता है, राइट। और इसका सबसे महत्वपूर्ण जो है वो आप याद रखें कि जो एंटी डायूरेटिक हार्मोन होता है यह शरीर के जन जल संतुलन में सहायक होता है। तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन जल संतुलन में सहायक होता है। यह वृक्क की मूत्र वाहिनियों को जल पुनरावशोषण करने के लिए प्रेरित करता है, अर्थात यह मूत्ररोधी हार्मोन होता है, राइट। और साथ ही साथ रुधिर वाहिकाओं के जो है सिकोड़ कर रुधिर दाब को भी क्या करता है, बढ़ाता है। फिर अगला हो जाएगा यहाँ पर ऑक्सीटोसिन हार्मोन हो जाएगा, राइट। ऑक्सीटोसिन हार्मोन भी एक महत्वपूर्ण हार्मोन होता है जो स्त्रियों के गर्भाशय एवं उनके स्तन के ऊतकों पर क्या होता है, क्रियाशील होता है, राइट। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण हार्मोन होता है। तो ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन है वो स्त्रियों के गर्भाशय एवं उनके स्तन के ऊतकों पर क्रियाशील होता है। और साथ ही साथ जब शिशु का जन्म हो जाता है तो जन्म के पश्चात गर्भाशय को सामान्य अवस्था में लाने के लिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन भी उत्तरदायी होता है। साथ ही साथ महिलाओं में दुग्धपान के समय स्तन, स्तनों की जो पेशियां हैं उनको सिकुड़कर दुग्ध उत्प्रेक्षण को क्या करता है, बढ़ाने का कार्य करता है। अर्थात ऑक्सीटोसिन हार्मोन के स्रावण से दुग्ध उत्प्रेक्षण में क्या होती है, वृद्धि होती है, अर्थात अधिक मात्रा में जो है दूध क्या होता है, निकलता है। और इसी विशेषता के कारण अगर आप देखें तो वर्तमान समय में डेयरी, डेयरी के क्षेत्र में जो जितने भी जंतु होते हैं उनको ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शंस दिए जाते हैं। और जैसे ही गाय को, भैंस को, बकरी को या कोई भी दुधारे पशु को जैसे ही ऑक्सीटोसिन का जो इंजेक्शन दिया जाता है तो इस एंजाइम के, सॉरी, इस प्रोटीन की अधिकता की वजह से क्या होता है, जो दुग्ध उत्प्रेक्षण है उसमें वृद्धि होती, अर्थात अधिक मात्रा में दूध क्या होता है, निकलता है।
राइट। और इसके अलावा भी अगर हम देखें तो ये जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है, अगर आप देखें तो ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन है, वर्तमान समय में सरकार ने इसके उत्पादन एवं इसकी बिक्री पर क्या लगा दिया है, प्रतिबंध लगा दिया है। उसके तीन चार कारण हैं। उसके कारण क्या है कि ये जो हार्मोन है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन है, इसका प्रयोग जो है, एक तो यहीं पर अगर हम देखें तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का प्रयोग बड़ी मात्रा में जो है डेयरी के क्षेत्र में किया जा रहा था। अब आप समझिए कि अगर प्राकृतिक तौर से, अगर प्राकृतिक रूप से किसी मादा में ऑक्सीटोसिन हार्मोन का स्रावण होता है तो नो डाउट उससे दुग्ध उत्प्रेक्षण में वृद्धि होगी, परंतु अगर आप कृत्रिम तरीके से किसी भी मादा को, राइट, किसी भी जंतु को अगर आप ये हार्मोन देंगे तो उससे दुग्ध स्रावण में तो वृद्धि होगी, परंतु अगर आप लगातार जो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इंजेक्शन किसी भी गाय को या भैंस को देंगे तो उससे क्या होगा, फिर दुग्ध की विषाक्तता भी क्या होगी, बढ़ोतरी होगी। तो क्लियर, इससे दुग्ध की जो है गुणवत्ता में इसका नकारात्मक जो है प्रभाव पड़ रहा था, राइट। साथ ही साथ जो ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन है वो सब्जियों में, राइट, और एक तरीके से फलों में भी जो इस्तेमाल किया जा रहा था। इस ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण ही फल एवं सब्जियों को बहुत ही जल्दी बढ़ाने के कारण इसका बड़ी मात्रा में प्रयोग किया जा रहा था। जो लौकी है, बटे हैं, उनमें थोड़ा सा इंजेक्शन दिया तो वो बहुत ही कम समय में बहुत ही क्या होंगे, उनका आकार क्या होगा, बढ़ जाएगा। और इससे जो प्रोड्यूसर है, उत्पादक है, उसका सब्जी या फल में उसकी अच्छी खासी क्या होगी, इनकम होगी। तो इसका फल एवं सब्जियों में भी प्रयोग किया जा रहा था। और इससे जो हमारी खाद्य श्रृंखला है, राइट, ये भी क्या हो रही थी, बहुत बुरी तरीके से प्रभावित हो रही थी। इसका साथ ही साथ इसका जो सकारात्मक, सबसे नकारात्मक पहलू ये हुआ कि इसकी वजह से जो है वेश्यावृत्ति में क्या हो रही थी, बढ़ोतरी हो रही थी। भारत में कई जो है पाँच या दस साल की लड़कियों को अगवा किया जाता था और उनको अगवा करके दूसरे देशों में क्या किया जाता था, सप्लाई किया जाता था। अब सीधी सी बात है कि अगर छोटी सी बच्ची को किडनैप करना आसान होता है, परंतु उस बच्ची को अगर पाँच से दस साल तक उसका लालन पोषण करना पड़ेगा तो जिसने अगवा किया है वो आर्थिक नुकसान से बचने के लिए जो छोटी लड़कियां होती थीं उनको ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन देते थे, जिससे उनमें परिपक्वता बहुत जल्दी आ जाती थी और उनको जल्द से जल्द बाजार में वेश्यावृत्ति में धकेल दिया जाता था। तो इन सब दुष्परिणामों की वजह से ही ऑक्सीटोसिन का जो उत्पादन है और उसकी जो खुली बिक्री है उस पर सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है। अब सरकार की निगरानी में लाइसेंस प्राप्त उद्योग ही जो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन का क्या करते हैं, उत्पादन कर सकते हैं, राइट। तो ये हमने यहाँ पर ऑक्सीटोसिन हार्मोन को भी समझ लिया है। अब दूसरी ग्रंथि हो जाएगी पीनियल ग्रंथि हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? पीनियल ग्लैंड हो जाएगी, राइट। तो पीनियल ग्रंथि भी हमारे मस्तिष्क में उपस्थित होती है। तो पीनियल ग्रंथि भी मनुष्य के मस्तिष्क में उपस्थित होती है और यह हमारी दोनों आंखों के बिल्कुल बीच का जो स्थान होता है जहां पर हम तिलक लगाते हैं वहां पर यह ग्रंथि होती है। इस ग्रंथि को यह भी माना जाता था कि इस ग्रंथि को ही आत्मा का स्थान, या आपने सुना होगा कि शंकर भगवान का जो तीसरा नेत्र है, राइट, वो यही ग्रंथि मानी जाती है। तो पीनियल ग्रंथि मनुष्य के मस्तिष्क में उपस्थित होती है और पहले इसे आत्मा का स्थान या तीसरी आंख का अवशेष भी माना जाता था, राइट। ये मानव के जो अग्र मस्तिष्क है, अग्र मस्तिष्क के पृष्ठीय या ऊपरी भाग में स्थित होती है और इससे तीन हार्मोन का स्रावण होता है जिनको हम एक एक करके यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहला क्या हो जाएगा? सेरोटोनिन हो जाएगा, राइट। और ध्यान रखें, हमने दैनिक जीवन में रसायन में इसको बहुत अच्छे से पढ़ा था कि व्यक्ति अवसाद की स्थिति में कैसा जाता है। दरअसल हमारे मस्तिष्क में एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है, तो जो सेरोटोनिन है, सेरोटोनिन जो है, सेरोटोनिन पीनियल ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन होता है और सेरोटोनिन एक क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर हार्मोन है जो कि तंत्रिका कोशिका के बीच सूचनाओं का क्या करता है, आदान प्रदान करता है, राइट। रक्त वाहिकाओं को सिकोड़कर रक्त दाब बढ़ाने का कार्य करता है। साथ ही साथ यह मानव मनोदशा को प्राकृतिक रूप से क्या करता है, विनियमित करता है। अर्थात सेरोटोनिन जो कि क्या है, एक न्यूरोट्रांसमीटर हार्मोन होता है, अगर इसका स्रावण जो है, इसका स्रावण होगा तो इससे तंत्रिका कोशिकाओं के बीच में सूचनाओं का प्रदान, आदान प्रदान जो है आसानी से होता रहेगा और इससे जो मनोदशा है वो प्राकृतिक रूप से क्या होगी, विनियमित होगी। अर्थात अगर आप अच्छा देखते हैं तो आपको अच्छा लगेगा, आप बुरा देखते हैं तो बुरा लगेगा, कोई आपको परेशान करता है तो आपकी मानसिक स्थिति या जो है जो आपकी दशा है वो ठीक नहीं होगी, राइट। या आपको अच्छा भोजन मिल जाए, खेलने को मिल जाए तो आप अच्छा महसूस करेंगे।
तो यह मनोदशा को प्राकृतिक रूप से विनियमित करता है, राइट। साथ ही साथ अगर ये न्यूरोट्रांसमीटर जो है, सेरोटोनिन हार्मोन जो है, अगर इसका स्रावण में कोई भी अगर दिक्कत आती है तो इससे जो मनोदशा है उस पर क्या होता है, विपरीत प्रभाव पड़ता है। दूसरा हो जाएगा यहाँ पर मेलाटोनिन हार्मोन हो जाएगा। देखिए मेलाटोनिन जो हार्मोन है उसका मुख्य कार्य है त्वचा वर्णक मेलानिन का संश्लेषण को विनियमित करना, राइट, सोने और जागने के चक्र को बनाए रखना तथा शरीर की जैविक लय, जिसको क्या कहा जाता है, बायोलॉजिकल रिदम है, उसको बनाए रखना। बायोलॉजिकल रिदम से क्या तात्पर्य है समझिए, जो मेलाटोनिन हार्मोन होता है ये बायोलॉजिकल जो रिदम को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका होता है। इसका तात्पर्य क्या है कि कभी आपने सोचा है कि आपको अचानक ही भूख लगाई, राइट, या अचानक ही आपको कोई भी कार्य करने का, या अचानक ही भूख लगाई, या अचानक ही आपको नींद आ गई। नहीं, आप जो भी कार्य करते हैं, दरअसल जैसे आपको रात में 10 बजे सोने की आदत है तो 10 जैसे ही बजेंगे बायोलॉजिकल तरीके से आपको नींद आना प्रारंभ हो जाएगी। आप 8 बजे खाना खाते हैं तो 7 से 9 के बीच में आपको भूख लगना प्रारंभ हो जाएगी। अर्थात हम सोते हैं, खाते हैं, जो भी कार्य करते हैं, अगर हम वो 2 से 4 से 5 दिन लगातार उसी कार्यक्रम को फॉलो करते हैं तो वो हमारी हैबिट में आ जाता है। अर्थात वो हमारी जो बायोलॉजिकल रिदम है वो हमारी क्या होती है, बन जाती है। यही कारण है कि किसी व्यक्ति को बचपन से जो है 10 बजे नींद आती तो वो जल्दी सो जाता है, तो किसी को 2 बजे तक नींद नहीं आती, तो किसी को सुबह पढ़ना अच्छा लगता है, तो किसी को सुबह जो है नींद बहुत अच्छी लगती है। तो जो मेलाटोनिन हार्मोन है वो जैविक लय को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। साथ ही जो सोने और जागने के चक्र को भी क्या करता है, बनाए रखता है, और मेलानिन के संश्लेषण को भी क्या करता है, भूमिका निभाता है। तो मेलाटोनिन जो हार्मोन है वो बायोलॉजिकल रिदम को बनाए रखता है, सोने एवं जागने के चक्र को बनाए रखता है, तथा जो त्वचा वर्णक है मेलानिन है उसका संश्लेषण भी करता है। फिर ये पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित जो हार्मोन है कौन सा हो जाएगा, मेलेनोसाइटिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन, राइट, उसके क्या करता है, विपरीत कार्य करता है। कैसे, अगर हम देखें तो जो मेलानिन है वो एक क्या है, वर्णक है, पिगमेंट है, जो कि त्वचा हो जाएगा, आंख हो जाएगा, बाल और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र आदि में पाया जाता है, एवं इनके रंगों को क्या करता है, निर्धारित करता है। जबकि जो मेलाटोनिन है ये एक हार्मोन होता है जो कि रेटिना एवं पीनियल ग्रंथि से स्रावित होता है, और यह शरीर की क्या करता है, जैविक घड़ी को नियंत्रित करता है। तो ये इन दोनों में क्या हो जाएगा, अंतर हो जाएगा। तो मेलानिन क्या है, एक वर्णक होता है जो कि क्या है, त्वचा के रंग के लिए जिम्मेदार होता है। अर्थात मेलानिन जो है त्वचा, आंख, बाल एवं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में पाया जाता है। जबकि मेलाटोनिन जो है हार्मोन होता है जो कि सोने जागने के चक्र और शरीर की जो जैविक लय को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्लियर? अब तीसरी ग्रंथि हो जाएगी यहाँ पर अवटु ग्रंथि हो जाएगी या थायराइड ग्लैंड हो जाएगी, राइट। तो अवटु ग्रंथि, जो अवटु ग्रंथि है या थायराइड ग्रंथि है, तो थायराइड ग्रंथि भी मानव शरीर की एक महत्वपूर्ण ग्रंथि होती है जो कि गले में पाई जाती है। स्पष्ट रूप से देखें तो यह श्वास नली या ट्रैकिया के दोनों तरफ लैरिंक्स के कहाँ पर होती है, नीचे स्थित होती है। तो अवटु ग्रंथि अवटु ग्रंथि श्वास नली या जो ट्रैकिया होती है इसके दोनों ओर कहाँ पर, लैरिंक्स के नीचे स्थित होती है। तो ट्रैकिया के दोनों ओर लैरिंक्स के नीचे स्थित होती है। यह जो ग्रंथि है थायराइड ग्रंथि अनेक खोखली व गोल पुटिकाओं से मिलकर बनती है, राइट। और ये जो गोल पुटिकाएं होती हैं इनमें ही आयोडीन युक्त गुलाबी रंग का कोलाइडी पदार्थ भरा रहता है जिसको आयोडोथायरोग्लोब्यूलिन क्या कहते हैं, राइट। तो आयोडोथायरोग्लोब्यूलिन कहा जाता है। और थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है, या थायरॉक्सिन को क्या कहा जाता है, टेट्रा आयोडोथायरोनिन भी कहा जाता है, जो कि, और इसका जो पैंसठ प्रतिशत भाग है वो किसका बना होता है, आयोडीन का बना होता है। तो थायराइड ग्रंथि श्वास नली या ट्रैकिया के दोनों तरफ लैरिंक्स के नीचे उपस्थित होती है। इससे निकलने वाला हार्मोन थायरॉक्सिन हार्मोन होता है। तो हम यहाँ पर थायरॉक्सिन हार्मोन के बारे में पढ़ते हैं। जो थायरॉक्सिन हार्मोन है वो मनुष्य की क्रियाविधि में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। थायरॉक्सिन हार्मोन कोशिकीय श्वसन की गति को क्या करता है, तीव्र करता है। तो ये कोशिकीय श्वसन की गति को तीव्र करता है। साथ ही साथ शरीर की वृद्धि, जिसमें क्या हो जाएगी, हड्डियों की वृद्धि, बाल आदि के विकास को क्या करता है, प्रभावित करता है। तो थायरॉक्सिन हार्मोन कोशिकीय श्वसन की जो गति है उसको तीव्र करता है, शरीर की वृद्धि जैसे हड्डियां एवं बाल आदि के विकास को प्रभावित करता है। साथ ही साथ यह दूसरी अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को भी क्या करता है, प्रभावित करता है। यदि शरीर में थायरॉक्सिन हार्मोन का स्रावण क्या होता है, कम हो जाता है। तो बच्चों में थायरोक्सिन की कमी के कारण अवटुवामनता, राइट, ये नामक रोग उत्पन्न हो जाता है और इसमें 30 उम्र का जो वयस्क व्यक्ति है वो 4 से 5 वर्ष का बालक क्या होता है, प्रतीत होता है। तो थायराइड ग्रंथि से निकलने वाले थायरॉक्सिन हार्मोन की अगर कमी हो जाए किसमें, बच्चों में, तो उससे अवटुवामनता जो है रोग हो जाता है और इसमें 30 साल का व्यक्ति 4 से 5 साल का बालक प्रतीत होता है, राइट। साथ ही साथ यौवन अवस्था के पश्चात इस हार्मोन की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है, मिक्सीडीमा। तो बचपन में या बच्चों में अवटुवामनता रोग होता है, राइट, फिर यौवन अवस्था में मिक्सीडीमा रोग होता है। साथ ही साथ भोजन में अगर आयोडीन की कमी हो तो इससे घेंगा या गाइटर नामक रोग हो जाता है और घेंगा या गाइटर नामक रोग में जो थायराइड ग्रंथि है उसका आकार क्या होता है, बढ़ जाता है। अगर हम देखें तो जैसे ये क्या हो जाएगा, जैसे ये है तो इसमें थायराइड ग्रंथि का क्या होता है, इस तरीके से आकार बढ़ जाता है। तो आयोडीन की कमी से जो है घेंगा या गाइटर नामक रोग हो जाता है और इससे थायराइड ग्रंथि के आकार में वृद्धि हो जाती है। तो ये हमने यहाँ पर देखा बच्चों में, राइट, और फिर मिक्सीडीमा यौवनावस्था में आयोडीन की कमी हो तो घेंगा या गाइटर रोग हो जाता है। साथ ही साथ थायरोक्सिन का अगर स्त्रावण अधिक हो तो उससे टॉक्सिक जो है गाइटर नामक क्या होता है, रोग उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण आंखें फूल जाती हैं और जो नेत्र हैं, राइट, वो आंखें नेत्र कोटर से बाहर निकल जाती हैं, राइट। और इस रोग को ही क्या कहा जाता है, एक्सोफेल्मेथिक गाइटर रोग कहा जाता है, राइट। तो ये यहाँ पर जो है थायराइड ग्रंथि से निकलने वाला जो है हमने थायरोक्सिन हार्मोन के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, राइट। अब अगले लेक्चर में अन्य ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन को पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।